Good morning students, Pragya विद्यालय की तरफ से ऑनलाइन क्लासेज में आपका स्वागत है। आज हम सेवन्थ क्लास में सामाजिक विज्ञान में Hamare Ateet उसका लेसन फर्स्ट है वो करेंगे। लेसन फर्स्ट है हजारों वर्षों के दौरान हुए परिवर्तनों की पड़ताल। लेक्चर नंबर है वो हमारा रहेगा 25। पिछले जो लेक्चर्स हैं उसमें भी हमने इसी को किया था, हजारों वर्षों के दौरान हुए परिवर्तनों की पड़ताल। लेक्चर नंबर 24 में हमने क्या किया था कि हजारों वर्षों के दौरान जो जो भी परिवर्तन हुए हैं उन सब का पता लगाने के लिए या उन सब का स्रोत जुटाने के लिए जो इतिहासकार हैं किन किन स्रोतों का सहारा लेते हैं, उनके बारे में जानकारियों को प्राप्त करने के लिए किन किन स्रोतों का सहारा लेते हैं, ये सब आज हम करेंगे। नए सामाजिक और राजनीतिक समूह कि सन 700 से 1750 के बीच के हजारों वर्षों का अध्ययन इतिहासकारों के आगे भारी चुनौती रखता है। यानी कि कौन से हजार सालों का अध्ययन कर रहे हैं हम, 700 से 1750 के बीच, 700 से बाद के और 1750 से पहले जो हजार वर्ष हैं उनका अध्ययन इस लेसन में किया जा रहा है। तो जो ये अध्ययन है, इन हजार सालों का अध्ययन है, वो इतिहासकारों के सामने एक चुनौती रखता है। मुख्य रूप से इसलिए कि इस पूरे काल में बड़े पैमाने पर और अनेक परिवर्तन हुए हैं। कि इन हजार सालों में बहुत अधिक परिवर्तन हुए हैं। कौन कौन से? इस काल में अलग अलग समय पर नई प्रौद्योगिकी के दर्शन होते हैं। जैसे सिंचाई में रहट का प्रयोग होना शुरू हो गया, कताई में चरखे का प्रयोग होना शुरू हो गया और युद्ध में आग्नेयास्त्रों, आग्नेयास्त्र कौन से होते हैं, बारूद वाले जो हथियार हैं उनका इस्तेमाल होना शुरू हो गया। यानी कि इस प्रौद्योगिकी में नए नए परिवर्तन कौन से आए? सिंचाई में रहट, कताई में चरखे और युद्ध में आग्नेयास्त्रों का इस्तेमाल। <clears throat> यहाँ पे हमारा क्वेश्चन क्या रहेगा कि इस काल में नई नई प्रौद्योगिकी के में क्या क्या परिवर्तन, नई नई प्रौद्योगिकी है वो कौन कौन सी थी? तो ये रहेगा आंसर कि सिंचाई में रहट, कताई में चरखे, युद्ध में आग्नेयास्त्रों का इस्तेमाल होने लगा। फिर इस उपमहाद्वीप में नई तरह का खान पान भी आया। नई तरह का खान पान कौन सा आया नई प्रौद्योगिकी के साथ? आलू, मक्का, मिर्च, चाय और कॉफी। ये तमाम परिवर्तन, नई प्रौद्योगिकी और फसलें उन लोगों के साथ आए जो नए विचार भी लेकर आए थे। परिणाम स्वरूप यह काल आर्थिक, सामाजिक, आर्थिक, राजनीतिक, सामाजिक और सांस्कृतिक परिवर्तनों का भी काल रहा। परिणाम क्या रहा इन नए नए परिवर्तनों से, नई नई तकनीकियों से, कि इस काल में बहुत अधिक आर्थिक, सामाजिक, राजनीतिक और सांस्कृतिक जो परिवर्तन है वो हमें देखने को मिले। इसके साथ ही इस युग में लोगों की गतिशीलता, एक स्थान से दूसरे स्थान पर आना जाना है वो भी बढ़ गया था कि लोगों ने एक स्थान से दूसरे स्थान पर आना जाना शुरू कर दिया था। अवसर की तलाश में लोगों के झुंड के झुंड दूर दूर की यात्राएं हैं वो करने लगे थे।
इस उपमहाद्वीप में अपार संपदा और अपना भाग्य गढ़ने के लिए अपार संभावनाएं मौजूद थी। इस युग में जिन समुदायों का महत्व बढ़ा उनमें से एक समुदाय था राजपूत। यानी कि सबसे जो मेन समुदाय कौन सा माना जाता था इस युग में? राजपूत समुदाय। आठवीं से चौदहवीं सदी के बीच यह नाम आमतौर पर योद्धाओं के उस समूह के लिए प्रयोग होता था जो क्षत्रिय वर्ण के होने का दावा करते थे। यानी कि राजपूत का जो प्रयोग है किन समूहों के लिए किया जाता था? आठवीं से चौदहवीं सदी में जो राजपूत शब्द है वो किसके लिए प्रयोग किया जाता था? वो उनके लिए प्रयोग किया जाता था जो क्षत्रिय वर्ण के होने का दावा करते थे। राजपूत शब्द के अंतर्गत केवल राजा और सामंत वर्ग ही नहीं बल्कि वे सेनापति और सैनिक भी आते थे जो पूरे उपमहाद्वीप में अलग अलग शासकों की सेनाओं में सेवारत थे। कि जो राजपूत शब्द है उसमें सिर्फ राजा और सामंत ही शामिल नहीं थे बल्कि सेनापति, सैनिक वे सभी आते थे जो अलग अलग शासकों की सेनाओं में सेवारत थे। जो सेनाओं में सेवा दे रहे थे अपने, वे सारे सैनिक और वे सेनापति हैं, वो भी राजपूतों में शामिल थे। फिर कृषि और चारण राजपूतों की आचार संहिता, प्रबल पराक्रम और स्वाभिमान का गुणगान करते थे। इस युग में राजनीतिक दृष्टि से महत्व हासिल करने के अवसरों का लाभ मराठा, सिख, जाट, अहोम और कायस्थ कायस्थ होते हैं लिपिकों और मुंशियों आदि के समूह ने उठाया। अब यहाँ पे क्वेश्चन क्या रहेगा कि इस युग में राजनीतिक दृष्टि से महत्व हासिल करने वाले अवसरों का लाभ किन समूहों ने उठाया? तो किन समूहों ने उठाया था? मराठा जो लोग थे उन्होंने, सिखों ने, जाट, अहोम और कायस्थों ने। और कायस्थ जो होते हैं उनमें कौन कौन शामिल थे? लिपिक और मुंशी। लिपिक जिनके कलरक जिनको हम कहते हैं वो, और मुंशी जो लोग हैं वो शामिल थे। इन समूहों ने राजनीतिक दृष्टि से महत्व महत्व हासिल करने का जो लाभ है वो उठाया था। फिर इस पूरे काल के दौरान क्रमशः जंगलों की कटाई हो रही थी और खेती का इलाका है वो बढ़ता जा रहा था। कुछ क्षेत्रों में यह परिवर्तन अन्य क्षेत्रों की अपेक्षा अधिक तेजी से और पूरे तौर पर हुआ, यानी कि जंगल काटे जा रहे थे और खेती का इलाका है वो बढ़ता जा रहा था, कृषि है वो की जा रही थी जंगलों को काटकर। इस तरह का जो परिवर्तन है वो देखने को मिला। पर्यावास में परिवर्तन के कारण कई वनवासियों को मजबूर होकर अपना स्थान छोड़ना पड़ा। अब यहाँ पे क्या है? पर्यावास। पर्यावास क्या है? पर्यावरण, इनके हमारे आसपास का जो पर्यावरण है वो, जिनसे हम आर्थिक, सामाजिक इस तरह की जो गतिविधियां हैं वो करते हैं। तो पर्यावास यानी कि पर्यावरण में जो परिवर्तन था, जैसे कि जंगलों को काटा जा रहा था, तो इस तरह के परिवर्तन का क्या प्रभाव रहा कि वनवासियों को मजबूर होकर अपना स्थान छोड़ना पड़ा। वनवासी यानी कि जो लोग वनों में रहते थे, तो वनों के काटे जाने से उनको अपना स्थान छोड़ना पड़ा। कुछ वनवासी जमीन की जुताई करने लगे और कुछ लोग हैं जहाँ पे वन साफ हुए वहां पे जमीन की जुताई करने लगे और कृषक बन गए।
फिर है कृषकों के ये नए समूह क्षेत्रीय बाजार, मुखियाओं, पुजारियों, मठों और मंदिरों से प्रभावित होने लगे। वे बड़े और जटिल समाजों के अंग बन गए। जो ये लोग थे, जो कृषक बने थे, बड़े और जटिल समाजों के अंग बन गए। उन्हें कर चुकाने पड़ते थे, क्योंकि कृषि करने लगे तो इनको कर भी चुकाने पड़ते थे। वो स्थानीय मालिक वर्ग की बोगार है वो करनी पड़ती थी, बेगार है वो करनी पड़ती थी, सॉरी। कुछ के पास ज्यादा उपजाऊ जमीन होती थी, जो एक कृषक थे इनमें कुछ के पास बहुत अधिक उपजाऊ जमीन है वो होती थी। कुछ मवेशी थे। किन कृषकों में मवेशी यानी के पशुपालक, कुछ के पास तो उपजाऊ जमीन थी, कृषि करते थे, और कुछ है पशुपालक यानी कि पशुओं को पालते थे। कुछ दस्तकारी आदि का काम करते थे, दस्तकारी यानी कि हाथों से जो कुछ बनाने इत्यादि का जो काम है वो भी करते थे। जैसे जैसे समाज में अंतर बढ़ने लगे, लोग जातियों और उपजातियों में बांटे जाने लगे। अब जैसे जैसे समाज बढ़ता गया, समाज में अंतर बढ़ने लगे। जैसे कुछ कृषक थे, कुछ वन, कुछ वनों को छोड़कर ही चले गए थे, कुछ पशुपालन का काम करते थे। इस तरह से जैसे जैसे काम अलग बटे तो जातियां और उपजातियां भी बांट दी समाज में, कि काम के आधार पर जातियों को और उपजातियों में बांट दिया लोगों को। व्यवसाय के आधार पर समाज में ऊंचा नीचा दर्जा दिया जाने लगा। इनकी जो भी काम करते थे उसी के आधार पर समाज में ये ऊंची जाति के लोग हैं, ये नीची जाति के लोग हैं, इस तरह से ऊंचा और नीच का जो दर्जा है वो दिया जाने लगा। अपने सदस्यों के व्यवहार को नियंत्रित करने के लिए जातियां स्वयं अपने अपने नियम है वो बनाती थी कि अपने जाति के जो सदस्य हैं उनका व्यवहार है उनको नियंत्रित करने के लिए जातियां ही खुद नियम बनाती थी। इन नियमों का पालन जातियों के बड़े बुजुर्गों के सभा करवाती थी। इन नियमों को जो बनाने का काम है, इनका पालन करवाने का काम है, वो बड़े बुजुर्गों की सभा थी, उनका होता था, जिसे कुछ इलाकों में जाति पंचायत कहा जाता था। इनकी बड़े बुजुर्गों की जो सभा है, कुछ इलाकों में इसको जाति पंचायत कहते थे। गांव पर मुखिया का शासन होता था और जातियों को रीति रिवाजों का पालन है वो भी करना पड़ता था। Thank you students. ये हमने क्या किया कि नए सामाजिक और राजनीतिक समूह, यानी कि नई नई जातियां उपजातियां बटी और समाज है उसमें अमीर वर्ग, गरीब वर्ग, इस तरह के नए नए जो सामाजिक समूह है वो बने। अब होमवर्क है वो क्या रहेगा, जो आपको फेयर नोटबुक में राइट एंड लर्न करना है। फाइव क्वेश्चन है। क्वेश्चन फर्स्ट है, इस काल में कुछ प्रौद्योगिकी परिवर्तनों की तालिका दें। यह आपका एनसीईआरटी का क्वेश्चन नंबर फोर है, इनके अभ्यास में क्वेश्चन नंबर फोर है ये, कि इस काल में नए नए तकनीकी परिवर्तन हुए, क्या क्या हुए थे जो हमने किया था। सिंचाई में रहट का प्रयोग होने लगा, कताई में चरखे का प्रयोग होने लगा, और युद्ध में, यहाँ पे हम लिखेंगे युद्ध में युद्ध में आग्नेयास्त्रों, आग्नेयास्त्र कौन से? बारूद वाले हथियारों का प्रयोग होना शुरू हो गया। उसके बाद है सेकंड क्वेश्चन, जातियों के मामले कैसे नियंत्रित किए जाते थे? कि जो जातियां होती थी, जैसे समाज अलग अलग जातियों उपजातियों में बट गया था, तो उनको कैसे नियंत्रित किया जाता था? यह है एनसीईआरटी का क्वेश्चन नंबर सेवन कि जातियां स्वयं अपने अपने नियम बनाती थी, कि जातियों के लोग थे खुद ही अपने नियम बनाते थे जिससे कि वे जाति के सदस्यों के व्यवहार को नियंत्रित कर सकें। इन नियमों का पालन जाति के बड़े बुजुर्गों की एक सभा है वो करवाती थी, जिसे कुछ इलाकों में जाति पंचायत कहा जाता था। जातियों को अपने गांव के रीति रिवाजों का पालन है वो करना पड़ता था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नई प्रौद्योगिकी के साथ साथ नई तरह के खान पान में क्या क्या शामिल था? कि जो नई तकनीकी है, जैसे नई तकनीकी में सिंचाई में रहट का प्रयोग, कताई में चरखे का प्रयोग, इस तरह से हुआ था। तो खान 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 पान में क्या क्या शामिल हुआ नई तकनीकी के साथ? आलू, मक्का, मिर्च, चाय और कॉफी, ये नई तकनीकी के साथ ही खान पान में नई जो फसलें हैं वो शामिल हो गई थी। क्वेश्चन फोर है, राजनीतिक दृष्टि से महत्व हासिल करने के अवसरों का लाभ किन समूहों ने उठाया? किन समूहों ने उठाया था? मराठा, सिख, जाट, अहोम और कायस्थों ने। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, पर्यावास से क्या अभिप्राय है? इसमें परिवर्तन के क्या प्रभाव रहे? क्या अभिप्राय है? पर्यावास किसको कहेंगे? इसका तात्पर्य किसी भी क्षेत्र के पर्यावरण और वहां रहने वालों की सामाजिक एवं आर्थिक जीवन शैली से है। प्रभाव क्या रहा इसका? कि कई वनवासियों को मजबूर होकर अपना स्थान छोड़ना पड़ा और कुछ वनवासी जमीन की जुताई करने लगे और कृषक बन गए। ये है उनका प्रभाव है वो रहा। Thank you students. ये जो फाइव क्वेश्चन है, जैसे फर्स्ट क्वेश्चन ये है इस काल में प्रौद्योगिकी परिवर्तन, उसके बाद है सेकंड, थर्ड, फोर्थ और फिफ्थ। ये जो फाइव क्वेश्चन है ये आपको फेयर नोटबुक में कहाँ पे नोट करने हैं? फेयर नोटबुक में राइट एंड लर्न करने हैं। Thank you students.